Hello everyone, welcome back to my cooking blog. तो फ्रेंड्स, सुबह की बज रहे साढ़े दस और मैं नहा धो के आ गई हूँ किचन में। बच्चों के लिए मैंने बनाए थे ड्राई फ्रूट्स बनाना के शेक, तो बस वही थोड़े से अनारदाने मिक्स करके मैं ले रही हूँ। ये पूरे दिन एनर्जेटिक रखता है, ये शेक मुझे काफ़ी पसंद है। और आज लंच के लिए मैं बनाने जा रही हूँ शादियों, पार्टियों और restaurant style mix veg सब्जी और साथ में garlic lachha paratha. इन दोनों का ही कॉम्बिनेशन बहुत ही मज़े का लगता है और विंटर सीज़न में काफ़ी फ्रेश सब्जियाँ मिलती हैं तो इसे बनाना तो बनता है। तो सबसे पहले मैंने गोभी को यहाँ पे कट कर लिया है और गोभी को कट करने के बाद मैं कट करूँगी french beans. इसी के साथ साथ गाजर को भी हमें डाइस कट कर लेना है। तो ये सब्जियाँ काफ़ी फ्रेश होती हैं ठंड में, इसलिए mix veg का टेस्ट भी बहुत गज़ब का आता है। तो यहाँ पे अब मैंने शिमला मिर्च को भी डाइस कट कर लिया है। तो यहाँ पे इन सारी सब्जियों की चॉपिंग हमें बारीक नहीं करनी है। यहाँ पे दो आलू को बड़े टुकड़ों में काट के उसे पानी में डाल देंगे ताकि वो काले ना हो। paneer को भी मैंने डाइस कट कर लिया है। अब प्याज की चॉपिंग हमें बिल्कुल बारीक करनी है। तो यहाँ पे दो प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है। तीन टमाटर को बड़े टुकड़ों में कट कर लेना है और इसे ऐड कर देना है मिक्सर जार में। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ तीन red chilli जिसके मैंने सीड्स निकाल लिए हैं, साथ ही चौदह से पंद्रह लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक टीस्पून नमक और दस से बारह काजू। काजू से ग्रेवी में काफ़ी अच्छी रिचनेस आती है। आप यहाँ पे मगज के सीड्स भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सब का बना लेना है पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने इन सब का पेस्ट बना लिया है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ फ्रेश हरी मटर। आप फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और जितनी भी सब्जियाँ हैं उन्हें हमें शैलो फ्राई करना है। तो एक कढ़ाई में डाल देंगे ऑयल। ऑयल के गर्म होते ही सबसे पहले उसमें डाल दूँगी मैं आलू, और आलू को हमें करीब एक मिनट तक फ्राई करना है। इस तरह से फ्राई करने से सब्जियों का क्रंच बना रहता है। और यहाँ पे अब मैं डाल दूँगी गोभी। तो आलू और गोभी को मैंने पानी में रखा था, जिसका पानी मैंने अच्छे से ड्रेन आउट करके तभी मैंने ऑयल में इसे ऐड किया है। और यहाँ पे सब्जियों को हमें हाई फ्लेम पे ही फ्राई करना है। अब मैंने ऐड कर दिया है गाजर। इसे भी गोभी आलू के साथ थोड़ा सा फ्राई करेंगे और अब ऐड कर देंगे बाकी की सब्जियाँ। तो यहाँ पे मैंने french beans और शिमला मिर्च ऐड कर दी है, साथ ही साथ ऐड कर दी है फ्रेश हरी मटर। दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पे फ्राई कर लें। और ये देखिए सब्जियाँ अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, तो बस इसे हम निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है कि सब्जियों का कलर चेंज हो जाए और सब्जियाँ ओवर कुक हो जाएं। यहाँ पे paneer को भी शैलो फ्राई करेंगे। तो सारी सब्जियाँ फ्राई हो चुकी हैं। अब कढ़ाई में डाल देंगे ऑयल और ऑयल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कुछ साबुत मसाले। तो मैंने साबुत जीरा, लौंग, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और दालचीनी ऐड कर दी है। और मसालों के चटकने के बाद इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें कलर चेंज होने तक भून लेना है। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है, बस थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए और प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, बस उतना ही इसे भुनना है। अब इसमें ऐड कर देंगे टमाटर और काजू वाला पेस्ट।
और इसे भी हमें भुनना है, लेकिन उससे पहले ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऐड करूँगी एक टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और डेढ़ टीस्पून मैं ऐड कर रही हूँ गरम मसाले का पाउडर। अब मसालों को हमें ऑयल रिलीज़ होने तक भुनना है तो इसके लिए मैं इसे दो मिनट के लिए कवर कर दूँगी और दो मिनट बाद देखिए कैसे ऑयल मसालों ने रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। तो इसमें ऐड कर देंगे पानी, करीब एक कप के आसपास मैं पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। तो आपको जैसी ज़रूरत लगे उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे एक कप पानी मैंने ऐड कर दिया है और ये देखिए ग्रेवी की थिकनेस बस ऐसी ही हमें रखनी है। यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी मैं ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम ऐड कर देंगे फ्राई की हुई वेजिटेबल्स। तो सारी की सारी वेजिटेबल्स में ऐड कर देंगे और इसे भी हमें मसालों के साथ कुक करना है। यहाँ पे मैं एक टीस्पून शुगर ऐड कर रही हूँ, साथ ही साथ ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। अब इस ग्रेवी में भी सब्जियों को हमें पकाना है। वैसे तो सब्जियाँ करीब 80 परसेंट को खो चुकी हैं, लेकिन पाँच से सात मिनट तक इस मसाले वाली ग्रेवी में पकाने से सारे मसाले सब्जियों में अच्छे से घुल मिल जाएँगे। तो यहाँ पे इसे लिड लगा के पाँच मिनट के लिए मैं कवर कर दे रही हूँ। और पाँच मिनट बाद देखिए क्या मज़ेदार सा कलर आया है सब्ज़ी का। और सब्जियाँ बिल्कुल ग्रेवी और मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। और यहाँ पे इसे चेक कर लेते हैं, ये बहुत ही अच्छे से कुक भी हो गई हैं। तो इसमें अब ऐड करूँगी मैं करीब तीन से चार बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम। तो यहाँ पे मैं घर की मलाई फेंट के ऐड कर रही हूँ, आप मार्केट वाली फ्रेश क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। ये mix veg restaurant में सबसे ज़्यादा ऑर्डर की जाती है और शादियों में भी ये ज़रूर बनाई जाती है। तो हमारी बिल्कुल शादियों वाली और रेस्टोरेंट वाली मिक्स वेजिटेबल बन के तैयार है। अब इसमें ऊपर से फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे फ्रेशली चॉप्ड हरी धनिया। तो बस यहाँ पे मैंने फ्रेश हरी धनिया ऐड कर दी है। हमारी शादियों पार्टी वाली मज़ेदार सी mix veg बन के तैयार है। इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब चलिए यहाँ पे लच्छा पराठा बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैं सिंपल lachha paratha नहीं बल्कि garlic lachha paratha बनाने वाली हूँ, वो भी बिल्कुल डिफरेंट तरीके से। तो डेढ़ कप आटे में मैंने नमक डाल के मिक्स कर लिया है और यहाँ पे पानी डाल के लगा लेंगे डो। तो एक अच्छा सा सॉफ्ट डो यहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे आटे का मैंने डो लगा लिया है। थोड़ा सा घी ऊपर से डाल के इसे एकदम बढ़िया सा स्मूथ कर लेंगे और इसे ढक कर करीब 30 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। अब यहाँ पे करीब पाँच से छः गार्लिक को हमें ग्रेट कर लेना है। तो यहाँ पे पाँच से छः गार्लिक को मैंने ग्रेट कर लिया। आप चाहें तो इसे बारीक चॉप भी कर सकते हैं। और अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक बड़े चम्मच देसी घी। आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं। अब घी में ऐड कर रही हूँ ग्रेट किया हुआ लहसुन, साथ ही साथ आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder, एक टीस्पून नमक और थोड़ी सी फ्रेशली चॉप्ड हरी धनिया। इन सबको मिक्स कर लेंगे। तो बस हमारा ये गार्लिक मसाला बनके तैयार है।
अब यहाँ पे आटे ने रेस्ट कर लिया है तो बस इसकी बना लेंगे लोइयाँ। तो जैसे आप लच्छा पराठे की लोइयाँ बनाते हैं, बस वैसी ही लोइयाँ बनानी है, या सिंपल पराठे की जैसी लोइयाँ बनाते हैं वैसी लोई बना लेनी है। तो यहाँ पे सारी लोई मैंने बना ली है और इसे हम बिल्कुल गोल बेल लेंगे। तो इसे यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा बेलें और यहाँ पे अब इसे बेलने के बाद इस पे लगा देंगे गार्लिक वाला मसाला और इसे पूरी तरह से स्प्रेड कर लेंगे। अब यहाँ पे इसे स्प्रेड करने के बाद थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और जैसे बचपन में पेपर फ़ैन बनाते थे बिल्कुल वैसे ही इसे फोल्ड करते जाना है। तो ये देखिए, बिल्कुल जैसे बचपन वाला पेपर फ़ैन अगर आपने बनाया होगा तो आप इसे बहुत ही आसानी से बना लेंगे।
और।
नीचे वाला पोर्शन इस तरह से ऊपर रखेंगे और इसे कर लेना है रोल। तो इस तरह से इसे बस घुमाते जाना है। ये देखिए, बस इसे घुमाते जाना है और जो कॉर्नर है उसे नीचे के साइड में टक कर लेंगे। अब लच्छे पराठे को हमें बेल लेना है। देखिए कितना मज़ेदार लग रहा है देखने से ही ये। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे बेल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए lachha paratha मैंने बेल लिया है और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कैसे इसकी लेयर्स अभी से दिख रही हैं। तो चलिए अब इसे तवे पे सेक लेते हैं। तो तवे पे जैसे आप नॉर्मल lachha paratha या सिंपल पराठा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही इसे सेक लेना है। तो यहाँ पे घी लगा के मैंने इसे सेक लिया है, आप ऑयल से भी सेक सकते हैं। तो बस यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको इसके लेयर्स दिखाऊंगी, कितने बढ़िया लेयर्स इसके देखिए खुलने लगे हैं। लग रहा है ना ये बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा lachha paratha. तो रेस्टोरेंट वाला garlic lachha paratha बन के तैयार है। हो चुका है मेरा लंच का टाइम, मैं लगा रही हूँ अपनी प्लेट। आपको आज के मेरे ये mix veg और garlic lachha paratha की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, चिल then bye bye.